सद्रे मोतरम से इजाज़त चाहता हूँ चूंकि राखी स्पेशल इवेंट है मैं बहुत ज़्यादा तो नहीं बोलूँगा क्योंकि मैं गजल का शायर हूँ तो दो लाइन के बहन और भाई की चाहत का ये इजहार का बंधन बहन और भाई की चाहत का ये इजहार का बंधन ना टूटा है ना टूटेगा कभी ये प्यार का बंधन और अभी हाली में 15 अगस इंडिपेंडेंस डे गुजरा है तो मैं चाहता हूं कि दो तीन कते उस पर पढ़ दू और एक गजल उसके बाद अजाज़त आप सकी ज़रमत तमाम शेड सुनिये का कि मेरा वजूद मेरी शान जिन्दा रखती है जिन्दा रखती है ये खाके हिंद मेरी जान जिन्दा रखती है और वतन परस्ती तो इमान ही का हिस्सा है वतन परस्ती तो आसिम भई वतन परस्ती तो इमान ही का हिस्सा है वतन परस्ती तो इमान जिन्दा रखती है वतन परस्ती तो इमान जिन्दा रखती है और शेर सुनें के हमें लिपटके तिरंगे कुफन में जाना है हमें लिपट के तिरंगे कफन में जाना है और जो सांस लें जो सांस लें तो हवा सिर्फ मुलके हिंद की हो जो सांस लें तो हवा सिर्फ मुलके हिंद की हो यही है आर्जू बस इस चमन में जाना है यही है आर्जू बस इस चमन में जाना है और इसी सलसले में एक नजम में दोस्तों के हवाले आप सबी की समात के नजर करता हूं कि मतला सुनें एक उल्जा सवाल होते है एक उल्जा सवाल होते हैं हां मगर हम ख्याल होते हैं हां मगर हम ख्याल होते हैं और उनका सानी कोई नहीं होता उनका सानी कोई नहीं होता सब के सब बेमिसाल होते हैं सब के सब बे मिसाल होते हैं और ये शेर सुनियां बतावरे खास कि सारे ही बेश कीमती सिक्के यानि दिरहम रियाल होते हैं और फेर लें रुक को जब सभी रिष्टे फिर ये एहलो अयाल होते हैं फिर ये एहलो अयाल होते हैं और मक्ता के बाट लेते हैं दुक अली के सभी बाट लेते हैं दुक अली के सभी दोस्तों बाकमाल होते हैं और इसी के साथ एक गजल भाई प्रोटेस्ट करके इतना गला बैट चुका है कि अब तरन्नुम बहुत मुश्किल काम है चलिए एक गजल सुन लीजे इसके बाद दो चार शेर्ट सुना देंगे तरन्णम में मतल़ है समात करें कि हमने तो आज रात में देखा ये खौब है हमने तो आज रात में देखा ये खौब है उसने हमारे हाथ में रखा गुलाब है उसने हमारे हाथ में रखा गुलाब है और जैसे ही उसने रुख से हटाई नकाब है ऐसा लगा मुझे वो कोई महताब है और पढ़ता हूँ उसको रोज बड़े जौको शौक से चेहरा तो उस हसी का गजल की किताब है चेहरा तो उस हसी का खजल की किताब है और हम उसकी चाहतों से नहों कैसे मुटमईएन आता हमारे खत का मुसलसल जवाब है और ये शेर बतौरे खास सभी की दाच चाओंगा तुम भी अमीर शेहर की इजच करो मगर उसको खुदा समजना बहूत ही अजाब है उसको खुदा समझना बहुत ही अजाब है और ये शेयर भी बतौरे खास की लेता रहा है जो यहां माबाब की दुआ मेरी नजर में वो तो बहुत काम्याब है मेरी नजर में वो तो बहुत काम्याब है और मक्ता के सुनकर मेरी घजल को घजलने कहा अली सुनकर मेरी घजल को घजल ने कहा अली जानू तुम्हारी ये भी घजल लाजवाब है और दो तीन शेर जो मैं हमेशा पढ़ता हूँ वो मैं चाहूंगा कि आप सब लोग सुननें उसके बाद दो शेर तरन्नुम से पढ़ दूँगा आसिम भाई की फरमाईश है फिर इजासत में कि सब देखते ही देखते कैसे बदल गए और तन पर मेरे फटी हुई पोशाग देखकर गैरों की बाद छोड़िये अपने बदल गए गैरों की बाद छोड़िये अपने बदल गए और जो आप कह रहे थे वही कह रहे हैं तुम जो आप कह रहे थे वही कह रहे हैं तुम दौलत जो पास आई तो लहजे बदल गए दौलत जो पास आई तो लहजे बदल गए और ये शेर बतारे खास कि मस्जिद की सीडियों से बड़े जोर जोर से मस्जिद की सीडियों से बड़े जोर जोर से एक बाप कह रहा था कि बेटे बदल गए एक बाप कह रहा था कि बेटे बदल गए और अब मैं कोई किताब भी पढ़ता नहीं अली 21 वी सदी के तो किस्से बदल गए 21 वी सदी के तो किस्से बदल गए और दो तीन शेर तरन्नम से हज़ित करता हूँ कि चलिए आरिव भाई की फर्माईश है तो दो शेर यही पढ़ देते हैं इस दिल में आप आने को आएं खुशी के साथ इस दिल में आप आने को आएं खुशी के साथ इस दिल में आप आने को आएं खुशी के साथ दुश्वारियां बहत हैं मेरी जिन्दगी के साथ आएं खुश्वारियां खुश्वारियां खुशी के साथ